मुरादाबाद के सौंदेर करन ही तू सीविल लाइन इलाके में लगी पोलाड लाइट गायब होने से पिछले जुनों पुलीस की कारिप्रनाली पर ही प्रश्न चिनहर लग गया था क्योंकि जो लाइट गायब हुई थी वो सीविल लाइन ठाने से मातर सौ मीटर दूर लगी हुई थी इस मामले में मुरादाबाद की पुलीस की खासी फजीहत भी हुई थी और हो भी क्यों न ये लाइट अटल पत पर जो लगी हुई थी ये तीनों शातर चोर पस्चम्बंगार के रहने वाले बताय जा रहे हैं जो वर्तमान में थाना गल्शईत इलाके के असालत पूरा रह रहे थे सिविल लाइन सीओ कुल दीब गुनावत इसे बड़ी काम्यावी मान कर चल रहे हैं आज प्रेस कांफरेंस के दोरान उन्होंने पूरी जानकारी दी जेल बेजा गया था उनके पास से लाइटे बरामत की गई थी उसमें उसी दौरान जो जो इनसे सूचना मिली थी उसी के तहट कुछ मुल्जेमों की तलाश थी जो की अभी तीन मुल्जेम उस दौरान फ्रोसी के कंटिनुएशन में पकड़ी गए जा और इस पे इनके पा सामने आया कि यह सब लाइटे चोरी करके यह अपने नशा का शौक पूरा करते थे और इनके पास से स्मैक भी बरामत हुआ है और इनको गिरफतार करके थाना रस्रुम नहीं तो इसमें जो की लगातार भुपना यह हो रही थी उस पे आवश्यक रूप से रूप लगी लि पेजने के बाद चोरी की जो गटनाए है उन पर रोख लगे गातार भूर मतलब अपने नशा के शौक पूरा करने के लिए रहा किये है और अब ही भी इनको भेजने के बाद इसे चोरी की जो गटनाए पूर में जो तीन लोग पकड़े गए थे उन लोगों ने यह बताया था कि इस तरह की गटना करने वालों में कुछ और लोग भी शामिल हैं तभी से इनकी नरंतर तलास चल रही थी इसी दौरान कुछ और गटना है हुई थी लाइट टूटने की तो उसी के संबंद में यह अभी इन से पूश्टाच में कुछ और लोगों के नाम सामने आये हैं अला कि उन्होंने लाइट के संबंद में नहीं है बट इनके साथी हैं जो कुछ और इस प्रकार के ने चोटी मोरी चोरी करते हैं उनको